सहोधर सहोधर यह रहे बागल कोटे को तो प्रकुर्टे ने लाल मिट्टी और काली मिट्टी दोनों से समुरुद्ध किया है इसलिए अहां अनेक प्रकार की खेती संभव है पिछले नव वर्सों में बीजेपी की सरकार ने दलहन और तिलहन एनि पल्सी एन एडिबल ओईल क के उत्पादन पर बहुत अधिक फोकस किया आप याद किजिए पहले कॉंग्रेस के सासन में दाल की उपज कितनी कम हो गई थी इसके वज़े यह थी कि कॉंग्रेस को बिज़ेसों से इंपोर्ट करना पसंद था क्योंकि उसमें कमिशन के अवसर थे इसलिए कॉंग्रेस हम हमारे किसान जो दाल पैदा करते थे उन किसानों को MSP पी कम देती थी और खरीद भी कम करती थी कॉंग्रेस की सरकार ने 2014 से पहले के फाइव यर में सिर्फ 1.5 लैक मैट्रिक तन दाल MSP पर खरीदी हमारी सरकार ने इस खरीद को लगबाग हंड्रेट टाइंज बढ़ाया फाइव यर में 600 करोड रुपे MSP के रुपे दिये थे बीजेपी सरकार अभी तक 80,000 करोड रुपे दाल किसानों को MSP के रुपे दे चुकी है यहां करना टका बीजेपी सरकार ने भी किसानों को करोड रुपे की मदद की है ऐसे ही प्रयासों के कारण बीते सालों में देश पे दाल का उत्पादन कई गुणा बढ़ा है और आयात कम हुआ है पहले जो हजारों करोड रुपे विदेश जाते थे वो अपकरना टका के और देश के किसानों को मिल रहे है बंदु भगे निर्ये जो परीवरतं दहर के ख्षेतर में हुआ है हम उसी को तिलहन के ख्षेतर में भी दोराना चाहते है पिछले कुर्स वर्सों में एडिबल ओईल के ख्षेतर में तिलहन का उत्पादन 20% से ज़्यादा बढ़ा है लेकिन इसको बहुत अधिक बढ़ाने की ज़रुस है अभी खाने के तेल के आयात के लिए हमें 1.5 लेक करोड रुपे तक हर वर्स विज़ेश भेजने पड़ते हैं मैं चाहता हूँ कि ये पैसा देश के किसानों को मिले हम खाने के तेल में आत्मंदिर फर बने इसके लिए मिशन ओयल पाम के तहट तिलहन किसानों को मदद भी दी जा रही है